नमस्कार दोस्तों, wealthsky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम yes bank की कहानी को समझेंगे। और जो स्टॉक चार सौ चार रुपीज़ पे होता था आज बत्तीस रुपये पे पहुंच गया है। तो ये बत्तीस रुपये पे पहुंचने का क्या रीज़न था? लो जो बना है वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का बना है और क्लोजिंग जो आई है थर्टी टू रुपीज़ की। और अगर आपने एक Lakh रुपए इन्वेस्ट किए होते इसमें चार सौ चार रुपये के भाव पे, तो आज आपके सात हज़ार नौ सौ बीस रुपये होते। तो ये जो एक कह सकते हैं जो कैपिटल का एक पूरी कैपिटल जो गई है, अगर किसी ने इन्वेस्ट किया है तो क्यों गई है, क्या रीज़न है, तो हम पूरी yes bank की कहानी को समझने की कोशिश करेंगे। देखेंगे यहाँ पे चार्ट पे कैसा दिखता है yes bank और कब कब कौन कौन से इंसिडेंट हुए yes bank में, इस सारी चीज़ों को हम समझेंगे। तो चलते हैं, बढ़ते हैं आगे इस वीडियो में। तो दोस्तों आगे इस वीडियो को बढ़ाते हैं और बात करते हैं यहाँ पे yes bank की कहानी को समझते हैं। और ये जो कहानी है वो बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक है, क्योंकि एक मल्टी बैगर स्टॉक उसके बाद इतनी बुरी हालत में, जो कि आज के टाइम पे हर दिन गिरता है, चाहे मार्केट ऊपर हो चाहे नीचे हो, इसको काम सिर्फ है गिरना गिरना गिरना। और पिछले कुछ दिनों में इसकी हालत इतनी ज़्यादा बिगड़ी है कि इसको संभलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो गया है। जितने कह सकते हैं ना कि अगर किसी की किस्मत ख़राब होती है वो इस स्टॉक की है, क्योंकि फोर्थ नंबर की ये प्राइवेट बैंक आती थी, लार्जेस्ट बैंक थी और काफ़ी अच्छा काम कर रही थी अपने फील्ड में। सडनली जो कोलैप्स हुए, वो कहते हैं ना किसी के अगर दिन ख़राब होते हैं तो वो दिन कैसे ख़राब होते हैं वो शायद इस बैंक से ही पूछा जाए। चलते हैं चार्ट पे और बताता हूँ मैं इसको कि कहाँ कहाँ इसमें क्या क्या हुआ। तो इस चीज़ को यहाँ पे देखेंगे तो देखिए यहाँ पे कि सबसे पहले बात करेंगे कि लाइफ टाइम हाई जो लगा था वो कब लगा था। तो आप देख सकते हैं चार्ट है, डे चार्ट है और लाइफ टाइम हाई यहाँ पे ये लगा था, ये आपको क्लियरली दिख रहा है। ये वो कैंडल है जो कि हाई बना था चार सौ चार रुपीज़ का और ये लगा था यहाँ पे बीस अगस्त दो हज़ार अठारह को, और आज है एक अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस, यानी ऑलमोस्ट एक साल एक महीना अगर अराउंड हो चुका है और इस स्टॉक ने एक Lakh रुपए का कर दिया सात हज़ार नौ सौ बीस रुपये। समझते हैं क्या कैसा कैसा यहाँ पे इंसिडेंट हुआ। देखिए यहाँ पे लाइफ टाइम हाई बना, उसके बाद ये धीरे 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 इसने गिरावट देखने को इसमें धीरे धीरे स्टार्ट हो गई। ये गैप डाउन देख सकते हो आप यहाँ पे, इस गैप डाउन को समझते हैं और देखते हैं यहाँ पे इस गैप डाउन पे, इस गैप डाउन में जो खबर आई थी वो आई थी कि आर बी आई ने राणा कपूर को जो सी ई ओ की पोस्ट थी उस पर एक्सटेंशन की जो मंजूरी थी उसको उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था और क्लियरली बोल दिया था कि थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप एक नया सी ई ओ ढूंढ लीजिए। फिर क्या हुआ, तो जैसे ही आपको पता है अगर किसी कंपनी में मैनेजमेंट चेंज होता है तो उस कंपनी के लिए बहुत ही बड़ी दिक्कत स्टार्ट होने चालू हो जाती है, क्योंकि जो राणा कपूर थे वो yes bank के प्रमोटर थे और प्रमोटर से अच्छा कोई दूसरा बंदा उस कंपनी को नहीं समझ सकता। तो वही यहाँ पे एक नेगेटिव रिएक्शन देखा गया और stock price gap down opening हुआ और करीब ये तीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी। उसके बाद इसने दोबारा से फर्दर लो बनाता गया बनाता गया और इसके दिन बीच में ये ऐसे ही कटते रहे, जिसमें कि ये बीच में खबर आई कि ये राणा कपूर को एक्सटेंशन मिल जाएगा नहीं मिलेगा, ये सारी चीज़ें होती रही। फिर उसके बीच में जब दिसंबर तक ये फाइनल हो गया था कि उनको एक्सटेंशन नहीं मिलेगा, तब ये नया लो बना था। आप ये देख सकते हो ये नया लो तब बना था जो कि एक सौ छियालीस रुपीज़ का था, कि दिसंबर में जाते जाते तक ये चीज़ फाइनल हो गई थी कि उनको एक्सटेंशन नहीं मिलेगा और एक नया सी ई ओ आएगा। अब वो नया सी ई ओ कैसा आएगा ये चीज़ आगे चल के कुछ महीनों में रियलाइज़ होने वाली थी। तो जनवरी में जाके करीब ये आप देख सकते हो ये जो कैंडल आई थी ये जनवरी में जाके यहाँ पे जाके खबर आना चालू हो गई थी कि जो रवनीत गिल हैं वो एक नए सी ई ओ बनेंगे। तो मार्केट ने इसको पहले तो एक थम्स अप दिया था, तो एक बाउंस बैक देखने को मिला, बट उसके बाद फिर प्रॉफिट बुकिंग आ गई। फिर यहाँ पे एक पूरा अनाउंसमेंट होता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पे फाइनली एक नया सी ई ओ आया, मिस्टर रवनीत गिल, जो कि काफ़ी अच्छे फेमस बैंकर थे। तो उसके बाद मार्केट ने इसको थम्स अप दिया और स्टॉक में रिकवरी बनना चालू हो गई और फाइनली स्टॉक जो अपना लो बनाया था उसने करीब करीब एक सौ सैंतालीस का, वहाँ से रिकवर होके ये पहुँच गया था दो सौ छियासी रुपीज़ पे, जहाँ पे कि राणा कपूर जी का जो एक गैप डाउन ओपनिंग हुआ था, जहाँ पे आर बी आई ने उनको मना कर दिया था कि भैया अब आप अपना दूसरा काम देखो, बैंक में अब आप सी ई ओ नहीं बन सकते as per the R B I policy. तो वहाँ तक स्टॉक ने रिकवरी दिखाना चालू कर दिया था। अब देखो कुछ चीज़ें होती हैं ऐसा कि yes bank में जो इशू आए वो आए कॉर्पोरेट गवर्नेंस के। तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इशू आए तो ये वही वाली बात है कि एक जब कोई एक बंदा किसी कंपनी को चला रहा है तो उसकी जो इंटरनल चीज़ें होती हैं वो उसको बहुत अच्छी तरीके से पता होती है, बट वो जैसे ही बाहर निकलता है दूसरा बंदा अंदर घुसता है तो उसको वो सारी चीज़ें गलत लगती हैं और फिर वो उस गलत को सुधारने में लग जाता है। तो वैसा ही हुआ यहाँ पे कि आर बी आई को पहले से ही शक था कि जो yes bank थी वो अपने एन पी ए कम दिखा रही थी, जबकि एक्चुअल में एन पी ए उनके ज़्यादा थे। तो जैसे ही रवनीत गिल आए, जो नया सी ई ओ आया, उस नए सी ई ओ ने बैंक में अपना जैसी पद लिया तो उसने देखा कि बैंक की जो बैलेंस शीट थी उस बैलेंस शीट में बहुत से ऐसे लोन थे जो कायदे से एन पी ए होने चाहिए थे बट बैंक ने डिक्लेयर नहीं किए थे। तो उन्होंने आते ही वो एक कहते हैं ना सफाई करना, वो स्टार्ट कर दिया। उसमें यहाँ पे जो फेमस नाम बताऊँ तो जेट एयरवेज का कोलैप्स था, रिलायंस कैपिटल का कोलैप्स था। तो ये एक मेजर एन पी ए थे जो एकदम से बाहर निकल के आए। और ये आपको जो गैप डाउन ओपनिंग दिख रही है करीब आपकी ये है तीस अप्रैल की, ये गैप डाउन ओपनिंग थी कि जो बैंक दो हज़ार अठारह में जो क्यू फोर के दो दो हज़ार अठारह में करीब करीब सोलह सौ करोड़ का प्रॉफिट डिक्लेयर कर रही थी, वो इस क्वार्टर में पंद्रह सौ करोड़ के लॉस में आ चुकी थी। पंद्रह सौ करोड़ के लॉस में इसलिए आ चुकी थी क्योंकि यहाँ पे जो नए सी ई ओ थे उन्होंने वो सारे N P A right of किए थे, प्रोविज़न किया था जो रिकवर नहीं हो सकते थे। तो सीधा सीधा बैंक को झटका लगा, प्रॉफिट मेकिंग बैंक सीधी लॉस मेकिंग बैंक बन गई। गैप डाउन ओपनिंग देखी गई तीस परसेंट की और स्टॉक को फिर यहाँ पे इन्वेस्टर को चूना लगा और इस तरीके से स्टॉक का प्राइस धीरे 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 आपको ये दिख रहा है नीचे आता हुआ, ये आपको दिख रहा है ऐसे ये गिरता चला जा रहा है। अब इसके बीच में बहुत से इंसिडेंट हुए, यहाँ पे फंड रेजिंग की बात आई तो फंड रेज भी किया यहाँ पे yes bank ने। फिर यहाँ पे जो बेसिकली जैसा कि सब ज़्यादातर लोगों को पता है कि जो राणा कपूर जी का जो स्टेक है वो ऑलमोस्ट सारा प्लेस्ड है और वो धीरे धीरे जो कंपनी की जो एक्सटर्नल होल्डिंग वाली कंपनीज भी हैं yes bank की, वो भी अपना स्टेक डाइल्यूट कर रही हैं धीरे धीरे। तो अल्टीमेटली बैंक को पैसे की रिक्वायरमेंट पड़ रही है और जिस तरह की इकनॉमी की हालत है, स्लो डाउन है, स्लो डाउन में वैसी सिंपल सी चीज़ें दस लोग लोन देते हैं और अगर आपको उन दस कंपनी जो दस लोग हैं जो दस कंपनी को आपने लोन दिया है, अगर इकोनॉमी में प्रॉब्लम होगी तो उन सब के साथ प्रॉब्लम होगी। तो उसमें जाहिर सी बात है अगर इकोनॉमी अच्छी होती तो शायद आपका पैसा नौ लोग दे सकते थे, बट इकोनॉमी ख़राब है तो उनमें से सिर्फ आपका दो या तीन लोग ही पैसा दे पा रहे हैं, यानी आपका एन पी एस बहुत तेज़ी से बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। सेम चीज़ yes bank के साथ हो रही है, यानी कह सकते हैं कि यहाँ पे जो मैनेजमेंट का चेंज आया सबसे बड़ा कोलैप्स उसकी वजह से देखा गया। उसके बाद जो एन पी एस थे वो प्रॉपरली शो नहीं किए, शायद अगर इनिशियली शो करते रहते करते रहते धीरे धीरे तो मेरे हिसाब से फिर इतनी पिटाई नहीं होती, बट एकदम से जो बहुत सारे एन पी ए बने उसकी वजह से yes bank की इतनी ज़्यादा पिटाई होती जा रही है। और अब जो ट्रस्ट फैक्टर था धीरे धीरे वो भी ख़त्म होता जा रहा है बैंक का, जो भी इन्वेस्टर का था बेसिकली शेयर को लेके। अब यहाँ पे दिक्कत क्या है कि आप क्या ये yes bank का प्राइस बत्तीस रुपये पे टिक पाएगा या फिर इससे भी फर्दर यहाँ पे नीचे जाएगा। जो प्राइस की बात हो रही है वो बीस रुपये तक की हो रही है, बट देखना पड़ेगा कि यहाँ पे, लेकिन दिक्कत ये है कि क्या ये रिकवरी दे पाएगा। अब रिकवरी देने में इसको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बैंक को बहुत ही अच्छा परफॉर्म करके दिखाना पड़ेगा। अच्छा परफॉर्म तभी कर सकती है जब इकोनॉमी में सुधार आए, ऑटो सेक्टर में सुधार आए, क्योंकि ऑटो जो सबसे बड़ा लोन होता है जो अगर देखा जाए तो ऑटो सेक्टर से बहुत ईजिली मिलता है। ईजिली ऑटो सेक्टर आपको काफ़ी अच्छे लोन बुक आपकी ग्रोथ दिखाता है।
दूसरा आपका हाउसिंग हो गया, कॉर्पोरेट लोन्स होते हैं। अगर इकोनॉमी सही होगी तो नए नए लोन्स दोबारा से बांटे जाएंगे, बट वो नए लोन बांटने के लिए पैसा चाहिए। और फंड रेजिंग की फ़िलहाल अभी जो कल तक जो स्टेटमेंट था, जो नए सी ई ओ का जो स्टेटमेंट था उसके हिसाब से और आर बी आई के हिसाब से अभी तक तो ठीक ठाक है पोजीशन, बट आगे जाके और अगर इमेज ख़राब होती है तो फिर इनको शायद फंड रेजिंग में भी दिक्कत आएगी, और अगर पैसा ही नहीं मिलेगा तो नए लोन कैसे दिए जाएंगे। ये सारी दिक्कत है yes bank के साथ। और यहाँ पे जो स्टॉक प्राइस है आज पहुँच गया बत्तीस रुपये। एक Lakh रुपए इन्वेस्ट किए होते तो आप इस लेवल पे सात हज़ार नौ सौ बीस रुपये आपके रह गए होते। अब समझ में ये चीज़ नहीं आती। देखिए इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि फंडामेंटल्स एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर कैसे ट्रैक करे, उसको नहीं पता किस कंपनी में क्या होने जा रहा है। उसको क्या पता कि अच्छे अच्छे इन्वेस्टर यहाँ पे धोखा खा चुके हैं, डी एच एफ एल जैसे केस आप देख सकते हैं। तो उसके लिए बेसिकली मैं टेक्निकल टूल यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे मेरे एक टेक्निकल टूल्स हैं जिन पे मेरे को काफ़ी बड़ा ट्रस्ट रहता है। और आप देख सकते हैं कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, अगर यहाँ पे अगर मैं सुपर ट्रेंड को हटा देता हूँ तो ये दो कहानियाँ हैं जो मैं यूज़ करता हूँ, जो मैं अपने कोर्सेज में बताता हूँ लोगों को कि अगर आपको फंडामेंटल्स ट्रैक करना नहीं आता है तो आप इसके बेसिस पे कर सकते हैं। तो मेरे को सिग्नल मिल गया दो सौ बासठ रुपये पे और स्टॉक पहुँच चुका है बत्तीस रुपये पे। तो ये कहानी होती है कि कुछ टेक्निकल टूल को यूज़ करके, ये बेसिकली कस्टम मूविंग एवरेज हैं जो हमने डेवलप किए हैं अपनी बेसिकली रिसर्च से, इनको जान के। तो ये हम अपने कोर्सेज में प्रोवाइड करते हैं, दे बताते हैं लोगों को, जो कि बहुत ही आ, सस्ते हैं, इजीली आप अफोर्ड कर सकते हो। तो ये आपको हेल्प कर सकते हैं, अगर कोई इंटरेस्टेड है तो आप वो बात करके ले सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे को सिग्नल मिल गया दो सौ बासठ रुपये पे और स्टॉक चल रहा है बत्तीस रुपये पे। तो ये जो पूरा डाउनफॉल था इससे आप बच सकते थे। तो यही है yes bank की कहानी, मेरी जुबानी। और ये बड़ा इंसिडेंट हुआ है जो कि देखा जाए तो एक अच्छी खासी कंपनी हुआ करती थी और आज के टाइम में इतनी बुरी कंपनी बन चुकी है। ईच एंड एवरी इन्वेस्टर यहाँ से सिर्फ एक ही चीज़ कर रहा है, वो है एग्जिट। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।